तो दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे मलेशिया टी ट्वेंटी का C S versus S O H के बीच मुकाबला खेला जाएगा। आप लोगों को याद होगा मलेशिया का इनसे लो लेवल का जो हुआ था उसमें इतना जीएल विन हुआ, इतना जीएल विन हुआ कि आपको क्या बताएं। सेम team से हो रहा था, सेम कॉम्बिनेशन से हो रहा था, जो लोग खेल रहे थे पूरे सीरीज धमाकेदार गया था। ये थोड़ा ऊंचे लेवल का मलेशिया टी ट्वेंटी है, फिर भी हम लोग बेहतर करने का प्रयास करेंगे। और बहुत सारे ऐसा प्लेयर हैं जिनका सिलेक्शन बहुत कम है और वो कैप्टन वाइस होना चाहिए, और बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जिनका सिलेक्शन बहुत अधिक है, वो कोई काम का नहीं है, बस थोड़ा सा लक अपने साथ रहना चाहिए, मज़ा आ जाएगा। तो दोस्तों इस मुकाबले के ऊपर सारा कुछ बात करेंगे, लेकिन अगर यदि आप इस मुकाबले को खेलना चाहते हो तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो मेरे भाई आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते होंगे, ये हो गया डिस्क्रिप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे नीचे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिखाई देगा, इस ब्लू वाले पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर दिखेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहीं पर मिलेगी फाइनल team, जिस team से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है, और मैंने कई बार आप लोगों को फ्री में जीएल विन करवाया है, तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। तो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों इन दोनों के बीच जो एक मुकाबला खेला गया था वो ओवेंडेड हो गया था, बारिश के कारण रद्द हो गया था। लेकिन एक team जो है इस मुकाबले में खेले थे एसओएच की team, तो यहाँ पर देख सकते हो अजेब खान काफ़ी बढ़िया इनका करियर रिकॉर्ड है। एक मैच ये महत्वपूर्ण नहीं है, इनका लास्ट सीजन भी देखो धमाकेदार है, साथ में ओपन आते हैं और ये गेंदबाजी भी करते हैं, तो काफ़ी बढ़िया कैप्टन वाइस के लिए बढ़िया। अनिल की बात के कई बार ये नीचे आते, कई बार ये ऊपर बल्लेबाजी के लिए आते, प्लेयर काफ़ी अनुभवी है। इस सुरेंद्रन की बात का ये पार्ट टाइम गेंदबाजी पहले किया करता था, अभी नहीं करते, लेकिन एक अनुभवी प्लेयर है जो कि बेस्ट चॉइस हो सकता है। ये हाफिज़ की बात की जाए, ये भी एक अच्छा प्लेयर है, इनका भी डोमेस्टिक रिकॉर्ड अच्छा है। इन रहमान पहले गेंदबाजी करता था तो काफ़ी बढ़िया था, लेकिन कुछ मैच से गेंदबाजी नहीं कर रहे हैं और इस मैच में भी गेंदबाजी नहीं किया, इसलिए ये थोड़ा सा रिस्की चॉइस हो जाएगा बल्लेबाजी सेक्शन पे। आमिर खान इनसे पहले वाले जो अभी सीरीज खेला गया जिसमें हम लोगों ने जीएल पे अच्छा खासा प्रॉफिट किया, ये तीन नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आते, चार नंबर फुल करते थे, लेकिन यहाँ पर बड़े-बड़े प्लेयर होने की वजह से बल्लेबाजी इनका नीचे, सेम भी यूनी वहाँ पर तीन नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आ जाते थे, लेकिन अब ये तीन नंबर पे नहीं आएंगे क्योंकि अच्छे लेवल के प्लेयर है तो नीचे आएंगे। एक गेंदबाज, स्पिन गेंदबाज काफ़ी बढ़िया है।
एल नूर हाकिम कितना ओवर करेगा ये बड़ा सवाल रहता है इनसे, क्योंकि कई बार इनसे गेंदबाजी नहीं कराया जाता और गेंदबाजी चार ओवर करेगा तो निश्चित तौर पे विकेटें लेगा, ये तय है। ये यूसुफ की बात किया, जब हम लोग इनको लो लेवल के सीरीज खेले थे तो वहाँ पर कैप्टन वाइस देते थे, ओपन आता था, विकेटें भी काफ़ी ज़्यादा लेते थे, लेकिन यहाँ पर ये नहीं चल रहे हैं। अब्दुल राशिद सेम डेथ ओवर में डालने का ये ज़्यादातर कोशिश करते हैं। इनके अलावा दोस्तों यहाँ पर देखा जाए गेंदबाजी का तो यहाँ पर हाजी एड्रिस की बात की है, महंगा बॉलर है, उतना खास रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन हाँ पहले गेंदबाजी कर रहे थे काफ़ी बढ़िया है। विजय यूनी की बात करें, कैप्टन वाइस भी आप दे सकते हो, आजेब खान कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट चॉइस तो है ही। एल नूर हाकिम पिटाई पड़ी, दो ओवर किया, इनसे ज़्यादा ओवर भी ये कर सकता है। आमिर खान इनसे पहले ज़्यादा ये बल्लेबाजी ऊपर भी आ सकता है, हो सकता है इस मैच में भी आ जाए, और गेंदबाजी अच्छा खासा करता है, यहाँ पर थोड़ी पिटाई पड़ी। अरीफ यूसुफ डोमेस्टिक रिकॉर्ड अच्छा है। अब्दुल राशिद डेथ ओवर में डालने के लिए स्पेशलिस्ट है, अधिकतर ये स्लोअर और यॉर्कर का इस्तेमाल ये करता है। इनके अलावा दोस्तों सीएस की बात करें, इनका स्कोर कार्ड अभी जो है मैं प्लेयर के पिक करने वक्त आपको बताएं, काफ़ी डिटेल में बताने वाले धमाकेदार, बस आपको बने रहना, छोटा वीडियो होगा लेकिन काम का वीडियो होगा। इससे पहले अगर यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि Dream11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, जैसे फ्री में टी शर्ट वगैरह जो भी हो सारा कुछ का। तो दोस्तों देखो विकेट कीपिंग सेक्शन बेस्ट क्या, इस रहमतुल्लाह को हम लोग बारीकी से जान रहे हैं, ओपन आते हैं, अच्छा खासा बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन इनका पारी जो रहता है बीस से अधिक अधिकतर इनका नहीं जाता है। एक मैच में इन्होंने चौंतीस रन की पारी खेले थे लास्ट सीजन, बाकी सोलह चौबीस बाईस ऐसा कर रहे थे। तो इस रहमतुल्लाह एक बढ़िया प्लेयर है, ये अनुभवी है, हाकिम की बात किया और ये ओपन आ रहे हैं तो इनसे बेस्ट चॉइस नहीं हो सकता है। लेकिन रुको जरा, एम गुलराइज की बात किया, देखो एक बेहतरीन ऑलराउंडर। अब कहोगे भैया विकेट कीपिंग सेक्शन में ऑलराउंडर, हाँ जी हाँ ऑलराउंडर है। अब कितना ओवर करेगा कहना मुश्किल, अक्सर ये एक दो ओवर करते हैं लगभग, लेकिन इनका देखा जाए चार ओवर बहुत मैच में किए और साथ में ओपन आते हैं, तो इन्हें कैप्टन वाइज भी ट्राई कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए हमारा एक विकेट कीपर में एम गुलराइज ही सटीक बैठता। आर हैदर एक गेंदबाज है, आपको यहाँ पर बता दें डेथ ओवर में करता है, इनका गेंदबाजी रिकॉर्ड ज़बरदस्त है। तो आर हैदर को आप बल्लेबाजी सोचकर मत पिक करना, एक गेंदबाज है। इनके अलावा यहाँ पर देख सकते हो नीतीश की बात किया, एक बेहतरीन गेंदबाज है, हालांकि ये बल्लेबाजी भी अच्छा खासा कर लेता है, तो इनको भी कैप्टन वाइस देना चाहते हो दे सकते हो, अच्छा है। और व्यास की बात करें, डोमेस्टिक रिकॉर्ड ठीक ठाक है, थोड़ा अटैकिंग खेलते हैं, लेकिन सिर्फ बल्लेबाजी करते हैं, इसलिए मैंने इनको पिक नहीं किया। ये हाफिज़ की बात किया, एक अनुभवी प्लेयर है, इसलिए मैंने इनको यहाँ पर पिक किया, इनका रिकॉर्ड भी ठीक ठाक है। अब एक बड़ा सवाल है, इस सुरेंद्रन को मैं पिक करने के लिए बहुत चाह रहा हूँ, क्योंकि बहुत ये अनुभवी प्लेयर है और बहुत इनका ज़बरदस्त रिकॉर्ड है बल्लेबाजी से, लेकिन देखता हूँ लाइनअप बात कोई बड़ा प्लेयर ना खेले या कुछ बदलाव रहे तो किसी तरह से एडजस्ट कर लूँगा। एन रहमान बेहतर था जब ये गेंदबाजी भी करता था, बल्लेबाजी के नज़रिया से देखोगे तो ठीक ठाक है, लेकिन ऑलराउंडर के नज़रिया में ये नहीं है।
आर कुमार राजेंद्रन की बात का ठीक ठाक प्लेयर है, आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो, लेकिन मैंने थोड़ा सा रिस्क लिया हूँ, उतना खास रिकॉर्ड लगा नहीं। ये जमालुद्दीन के बात के काफ़ी अनुभवी है, कैप्टन वाइस भी आप दे सकते हो, गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों अच्छा खासा करेंगे, गेंदबाजी ज़्यादा बेहतर करते हैं। एक खान के बारे में मैंने बता दिया, ओपन साथ में चार ओवर, तो कैप्टन ये होगा। डी मोगन खेलेंगे तो ये भी कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन होंगे, आपको याद होगा गजब का गेंदबाजी गजब का बल्लेबाजी, तो डी मोगन एक अच्छा है। ये Khan Malik last season sorry last अभी सीरीज जो कुछ मंथ पहले खेला गया, वहाँ पर इनका किरदार था तीन नंबर पे गेंदबाजी, लेकिन यहाँ पर बल्लेबाजी थोड़ा सा नीचे आ रहे हैं, तो ट्राई तो करना बनता है। एस इस्माइल शाह की बात किया, जीएल पे जरूर ट्राई करना, ठीक ठाक इनका रिकॉर्ड है गेंदबाजी से। भी यूनी को पिक किया हूँ, एस सदमन, इनका रिकॉर्ड जबरदस्त है गेंदबाजी से, डेथ ओवर में भी गेंदबाजी करते हैं। ए अब्दुल राशिद ये अपने टीम की तरफ से डेथ ओवर में डालेंगे, स्लोअर का इस्तेमाल करते हैं। पी इसाक की बात की जाए, एक और सीरीज मलेशिया का खेला गया था, वहाँ पर ये ओपन भी आते थे और ऑलराउंडर सेक्शन में हुआ करता था पी इसाक, गेंदबाजी बल्लेबाजी अच्छा करते थे, लेकिन यहाँ पर गेंदबाजी के थोड़ा सा ज़्यादा चांस है बल्लेबाजी की तुलना में। तो देखते हैं इनका बल्लेबाजी क्या क्रम आता है, क्या रहता है, उन सब के ऊपर हम लोग बात कर लेंगे। और बाकी के ऊपर तो हम लोग बात कर लिया। कैप्टन भास की बात किया, अजेब खान हमारा कैप्टन होगा, आपका भी होना चाहिए। बीसी मैं यहाँ पर एम गुल राइज को यहाँ पर दे रहा हूँ, जो कि एक ऑलराउंडर की भूमिका में रहेंगे। तो फिलहाल के लिए दोस्तों ये टीम आपको सेव करके रख लेना है, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा अपने Telegram channel domestic playing eleven पे।